आम आदमी को प्यास के आंसर उलाने के बाद अब टमाटर आँखे तरीर रहा है। पिछले 10 दिनों में टमाटर के भाव आसमान चूने लगे हैं। नीमच में टमाटर लगबग 50 रुपे किलो बिख रहा है। थोग प्यपारी मानते हैं कि नीमच और उसके आसपास टमाटर की फसल नहीं होने की चलते टमाटर महाराश्चु से आ रहे हैं। जिसके कारण टमाटर के भाव आसमान चूरहे हैं। साथ ही लगातार बटे पेट्रोल रीजल की दाम भी सबजियों के भाव बढ़ने के लिए जिम्मधार हैं। महीं आम लोगों का कहना है कि जब लॉक्डाउन लगा हुआ था तो सबजियों के दाम आदे थें। लॉक्डाउन खुलने के बाद और भाव दो बुने हो गए हैं। जिससे कीचन का जायजा बिगड गया है। हालात ऐसे ही हो गए है कि मत्यम परिवारों को एक सबजी लेने के लिए दूसरी सबजी छोड़नी बढ़ रही है। महेंगाई आसमान चूरही है और आदमी की आमदनी वही की वही। इतनी महेंगी हो रही है। धनिया तो मिली नहीं रहा है। मार्केट में धनिया ही ने टमाटर का भाव होते हैं। दस की जगा 30-40 रुपे किलो हो रहा है। अब मध्यम बढ़े वाले हमारे मिडल क्लास वाले जैसे को तो एकदम भी ना बोल सकते हैं। कुछ ले सकते हैं। अभी खाना है तो लेना ही जरूरी है। सब्जे महेंगी होते जा रहे हैं। रोज मजदूर कमाने वाले हैं। वो लोग क्या सोचें। एक चीज ले तो एक चीज नहीं ले। टमाटर है तो सब्जी का भाव चल रहा है। पहले पांच रुपे किलो मिर रही थी प्याज अभी तो पंदरा रुपे ने बीस रुपे का बाव बढ़ गया तेजी से और आलू तो पच्छीस रुपे किलो हो गए। जो हैं सब्धिक्तर भाहर से आरी है। इसमें टमाटर मुखिता महराष्टे से आता है पर अभी ये टमाटर बहुत महंगा हो गया अभी इस समय टमाटर जो है पचास से साथ रुपे चालीस रुपे किलो तक बिख रहा है। इसके पहले जब लागडाउन लग रहा था जब 10 से 15 रुपे किलो बिख रहा था और अभी बारिश की वैसे टमाटर महंगा हो गया और गरीबों की थालीसे ये चीज़े दनिया टमाटर की सब चीज़े दूर हो गई है। नीमच से मुझता करीशा की रिपोर्ट